नमस्कार में प्रियरंजल और आज की इस एपिसोड में अगेन हम डिसकस करेंगे टाटा पावर के बारे में और इस स्टॉक में इस समय के जो रिसेंट के वो ये हैं कि सर क्या इस स्टॉक को इस प्राइस पे बाइंग करें या ओल्रेडी इंवेस्टेड हैं तो एक गिट कर और यह वही लोग पूछ रहे हैं कि बाइग करें की नहीं करें जो लोग 220 के प्राइज पर बाइग तो करे थे लेकिन उन्होंने 250 के प्राइज पर प्रॉफिट बूग कर लिया है और ऐसे लोग जो एक्सपेक्ट कर रहे थे कि 180 120 तक के लेबिल्स दिखेंगे और यह वही ल नहीं है और आज वही लोग अगेर कुछने आ रहे हैं कि सर इसे स्टॉक में क्या करें तो आगे डिसकसन को फर्दर बरहाएं इससे पहले में कहूंगा कि अगर आप और आपका लॉंग टर्म व्यू है तो ऐसे स्टॉक को छोटे प्रॉफिट के लिए एक्जिट नहीं करे यह बड़ा स्टॉक है इसके टार्गेट भी बड़े होने चाहिए अगर आपको लगता है कि इस समय आपको पैसे की ज़रूरत नहीं है आप लॉंग टर्म होल्ड कर सकते हैं तो यहां से मिनिमम टेन टाइम्स बहुत बड़ा टार्गेट नहीं भी दूंगा तो नियर अरा पाद को तो आप जानते ही होंगे कि बड़ा पैसा बाइंग और सेलिंग में नहीं बनता है बड़ा पैसा पैसेंसली बोल्ड करने में बनता है तो इस सेयर को आपने होल्ड करना चाहिए अब हम देखेंगे जो एनलिस्ट जो दिगज एनलिस्ट इस स्टॉक में 200, 120, 150 कह र रेनवल इनर्जी है जो पावर सेक्टर के डिमांड है वो कंटिनियोस बढ़ने वाले हैं इस समय जो इवी वहकल है वो तो पूरी तरीके से आई नहीं है अभी तो जस्ट इस्टार्टिंग है अभी तो बस पेलर है जब इवी हर घर में आपको दिखेंगे तब आपको टा कारण जो प्रॉफिट आप्टर टेक्स है वो फोर टाइम्स जो इस स्टाउक का इबिटा है वो त्रीकोर्स का इंच बर्से भी तो अवरल मेरे व्यूज स्ट्रॉंग है बेलकुँ सॉर्टम गेडर अगर आप है तभी एगिट लेंगे और एगिट प्राइस जो है आपका का होना चाहिए लेकिन आप बूल्ड करना चाहते हैं तो बायों डिप्स ले और लंबे बरे टार्गेट के लिए स्टॉक में रूप सकते हैं थैंक्यू